Good morning all of you. आज हम लेसन नंबर जो नाइन्थ है, रीढ़ की हड्डी, यह लेसन आज हम सीखेंगे। रीढ़ की हड्डी का अर्थ है पीठ के बीच की हड्डी, उसको ही रीढ़ की हड्डी कहते हैं। लेखक का नाम है जगदीश चंद्र माथुर। अब हम लेखक का परिचय देखेंगे। उनका जन्म 1917 बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश में हुआ और मृत्यु 1978 में हुई। जगदीश चंद्र माथुर जी एक वरिष्ठ साहित्यकार और संस्कृति पुरुष थे। उन्होंने आकाशवाणी में काम करते हुए हिंदी को लोकप्रिय बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। यानी वे जब आकाशवाणी में काम करते थे तो उन्होंने हिंदी को लोकप्रिय बनाने में उनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान है। वे प्रसिद्ध नाटककार के रूप में प्रतिष्ठित है, यानी वे नाटककार के रूप में भी प्रख्यात है। उनकी प्रमुख कृतियाँ कोणार्क, पहला राजा, भोर का तारा, शारदिया आदि उनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। प्रस्तुत गद्य में यानी यह जो लेसन है यह एक एकांकी है। प्रस्तुत एकांकी में जगदीश चंद्र माथुर ने स्त्री शिक्षा के महत्व को दिखाया है। यानी इस एकांकिका में लेखक ने स्त्री शिक्षा को ज़्यादा महत्व दिया है। समाज के दकनियानुसी विचारों पर प्रहार करते हुए लेखक ने नारी सम्मान को महत्व प्रदान किया है। यानी इस समाज में जो पुरानी विचारधारा है उस पर प्रहार करते हुए लेखक ने नारी सम्मान को ज़्यादा महत्व दिया है। इस लेसन में लेखक ने स्त्री शिक्षा और नारी सम्मान को ज़्यादा महत्व प्रदान किया है, यानी ज़्यादा महत्व दिया है। इस लेसन में कौन कौन से पात्र है यह पहले हम जान लेंगे। उमा सुशिक्षित युवती, रामस्वरूप उमा के पिता, प्रेमा उमा की माँ, शंकर युवक, गोपाल प्रसाद शंकर के पिता, रतन रामस्वरूप का नौकर। यह इस लेसन के मुख्य पात्र है। एक कमरा अंदर के दरवाजे से आते हुए जिन महाशय की पीठ नजर आ रही है वह अधेड़ उम्र के हैं। एक तख्त को पकड़े हुए कमरे में आते हैं। तख्त का दूसरा सिरा उनके नौकर ने पकड़ रखा है। यानी जो उमा के पिताजी है तख्त का एक हिस्सा पकड़ते हैं और दूसरा जो सिरा है उनका जो नौकर है रतन यह पकड़ता है। रामस्वरूप यानी उमा के पिताजी, अबे धीरे धीरे चल, अब तख्त को उधर मोड़ दे। यानी राम जो रामस्वरूप जो है उमा के पिताजी यह रतन को कहते हैं कि धीरे धीरे चल और तख्त का मुंह उधर मोड़ मोड़ दे। उधर तख्त के रखे जाने की आवाज़ आती है। रतन बिछा दे साहब, यानी उनका जो नौकर है रतन। यह रामस्वरूप को पूछता है कि यहाँ पे बिछा देना है क्या साहब? फिर रामस्वरूप कहते हैं, बहुत बड़ी आवाज़ में, जरा तेज आवाज़ में, और क्या करेगा परमात्मा के यहाँ अक्कल बट रही थी तो दू देर से पहुँचा था क्या? यानी परमात्मा के यहाँ जब अक्कल बट रही थी तब तू देर से पहुँचा था क्या? बिछा दूँ साहब, और यह पसीना किस लिए बहाया है? यानी तू मुझे पूछ रहा है कि यहाँ पे बिछा देना है क्या? फिर हमने इतनी दूर से इतना पसीना बहाकर यह क्यों लाया है यहाँ पे तख्त अंदर रखने के लिए कि बाहर रखने के लिए? ऐसे रामस्वरूप उसे डांटते हुए कहते हैं। रतन तख्त बिछाता है और ही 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 ऐसे हंसता है, यानी वहाँ पे वह तख्त बिछाता बिछाते हुए हंसता है। रामस्वरूप दरी उठाते हुए और बीबी जी के कमरे में से हारमोनियम उठा ला और सितार भी, जल्दी जा। रतन जाता है। पति पत्नी तख्त पर दरी बिछाते हैं। यानी रामस्वरूप रतन को कहते हैं कि बीबी जी के कमरे में से हारमोनियम और सितार उठा के ला। तब तक दोनों पति पत्नी उस तख्त पर चद्दर बिछाते हैं। प्रेमा, लेकिन वह तुम्हारी लाडली बेटी उमा तो मुँह फुलाए पड़ी है। यानी जो प्रेमा है वह अपने पति से कहती है कि तुम्हारी जो लाडली बेटी है वह मुँह फुलाए बैठी है। रामस्वरूप, क्या हुआ? यानी वह अपने पत्नी से पूछते हैं कि उसे क्या हुआ है। फिर प्रेमा उनको बताती है, प्रेमा तुम्ही ने तो कहा था कि उसे ठीक ठाक करके नीचे लाना है। यानी आपने मुझे पहले कहा था कि उसे तैयार करके नीचे लाना है। तो रामस्वरूप कहते हैं, अरे हाँ देखो उमा से कह देना कि जरा करीने से आए। करीना यानी ब्यूटी पार्लर, यानी उनके पिताजी बेटी से कहते हैं कि जरा तैयारी करके आना है। ये लोग जरा ऐसे ही है, खुद पढ़े लिखे हैं, वकील है, सभा सोसाइटी में जाते हैं, मगर चाहते हैं कि लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी न हो। यानी उनके जो पिताजी है रामस्वरूप, वह अपने पत्नी को बताते हैं कि लड़के वाले किस तरह के हैं, किस पैटर्न के हैं, कि वह खुद तो पढ़े लिखे हैं, वकील है, सभा सोसाइटी में जाते हैं, परंतु उनको लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं चाहिए। प्रेमा, फिर उनकी पत्नी उनको पूछती है, और लड़का, यानी लड़का कितना पढ़ा लिखा है, ऐसा उनकी पत्नी उनको पूछती है। रामस्वरूप, बाप से शेर है तो बेटा सवा शेर, बीएससी के बाद लखनऊ में ही तो पढ़ता है। यानी बाप शेर है तो बेटा सवा शेर है। वह बीएससी के बाद लखनऊ में तो ही पढ़ता है, मेडिकल कॉलेज में। कहता है कि शादी का सवाल दूसरा है, पढ़ाई का दूसरा, क्या करूँ मजबूरी है। यानी वह सब पढ़े लिखे हैं, परंतु उनको लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं चाहिए। वह कहते हैं कि जो उनका बेटा पढ़ा है तो उसकी पढ़ाई एक तरफ है और शादी दूसरी तरफ, तो ऐसे में उनको कम पढ़ी लिखी लड़की चाहिए। ऐसे रामस्वरूप अपने पत्नी को बताते हैं। रतन, बाबूजी बाबूजी, धीमी आवाज़ में, यानी उनका जो नौकर है रतन, वह रामस्वरूप को पुकारता है धीमी आवाज़ में। रामस्वरूप दरवाजे से बाहर झाँक कर, अरे प्रेमा, वे आ भी गए, तुम उमा को समझा देना। यानी वह दरवाजे के बाहर झांकते हुए अपने पत्नी को कहते हैं कि प्रेमा वह आ गए हैं, तुम उमा को समझा देना, थोड़ा सा गा देंगी मेहमानों से। हाँ हाँ हाँ, यानी हंसते हुए वह कहते हैं, आइए आइए बाबू गोपाल प्रसाद बैठते हैं। यानी जो राम स्वरूप है वह गोपाल प्रसाद को कहते हैं कि आइए आइए बैठिए। हाँ हाँ हाँ, मकान ढूंढ ढूंढने में कुछ तकलीफ तो नहीं हुई? यानी वह पूछते हैं कि मकान ढूंढने में कुछ तकलीफ तो नहीं हुई? वह यानी गोपाल प्रसाद रामस्वरूप को फिर बताते हैं। तो आज हमने इस तरह से लेसन नंबर जो नाइन्थ है, रीढ़ की हड्डी, यह जो लेसन है इस लेसन के तीन चार पैराग्राफ सीखे हैं, बाकी का हम कल सीखेंगे।